दोस्तों, कैसे हैं आप? मेरे अजीजों, आपको तो पता है आज का दिन क्या है। आज का दिन है क्रिसमस। पूरी दुनिया में लोग आ, क्रिसमस को मना रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं और खूब फैमिलीज मिल रहे हैं, चर्चेस में खूब गाने हो रहे हैं, कैरल्स हो रहे हैं, लोग नए नए कपड़े पहन रहे हैं और शॉपिंग कर रहे हैं, मॉल्स भरे हुए हैं, कितनी सजावट है और खूब लाइटें लगी हुई है, लोग ने ये करा वो करा है और सब तरह का उत्साह है। एक ऐसा लग रहा है कि बहुत बड़ा त्यौहार है और हम देख रहे हैं कि किस तरह लोग आ, केक्स बांट रहे हैं और बेकरी में जा रहे हैं और एक दूसरे को केक्स दे रहे हैं और कुछ लोग गिफ्ट्स खरीद रहे हैं अपने परिवार के लोगों को, अलग-अलग गिफ्ट्स खरीद रहे हैं और, और स्पेशल सर्विसेज हो रही हैं चर्च में और लोग जा रहे हैं, कह रहे हैं मैरी क्रिसमस, हैप्पी क्रिसमस और लोग गले लग रहे हैं, एक दूसरे को प्यार कर रहे हैं और बड़ा अच्छा लगता है। It's a very nice moment देखते हैं। पर दोस्तों, आ, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, कहीं इस केक में, नए कपड़ों में, अपने नए हेयर स्टाइल में, मेकअप में, या नई साड़ी, नया ड्रेस और नया कोट, नई टाई, या फिर पार्टीज़ में, नाच गाने में, कैरल्स में, अच्छी बात है आप कैरल्स गाइए, नो प्रॉब्लम, या फिर इस तरह से आप मसरूफ़ हो गए हैं और शायद आप भूल गए हैं आखिर ये जन्मदिन किसका मनाया जा रहा है मेरे अजीजों। क्या आपका जन्मदिन है जो इतने अच्छे अच्छे कपड़े और इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें और आप इतना नाच गाना और ये सब चीज़ें चल रहे हैं, कभी इधर जा रहे हैं, शॉपिंग वॉपिंग, बहुत अच्छी बात है, आप करिए। खुदा ने आपको आ, पैसों से नवाजा है और आपके पास मीन्स हैं, आप करिए। पर कहीं आप इस एक्टिविटी में, इस, इस हर्ष और उल्लास में, इस फेस्टिविटी में, कहीं आप इस रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कहीं आप मिस तो नहीं कर रहे कि आखिर ये जन्मदिन आखिर किसका है। दोस्तों, द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, प्रभु यीशु मसीह, हमारा नजात दहिंदा, हमारा उद्धारकर्ता, हमारी एक ही उम्मीद और आस, हमारा खुदावंद, जो पूरी धरती और आकाश का बनाने वाला, सिरजने वाला, क्रिएटर गॉड, वो देहधारी हुआ, मुजस्सम हुआ, वो मानव चोला पहना उसने और एक चरनी में पैदा हुआ। दोस्तों, ये हमारे समझ के बाहर है ये चीज।
Are you forgetting the Christ of the Christmas? कहीं इस खूब सारी खुशी में कहीं आप भूल तो नहीं गए कि आखिर आप क्यों खुशियां मना रहे हैं? आखिर ये उत्साह और ये खुशी क्या वजह है इसकी? दोस्तों, मैं चाहता हूं कि आप इस बात पर तवज्जो दें, इस बात पर विचार करें, इस बात पर आप सोचें कि आखिर खुदा इंसान बन के क्यों आया। और दोस्तों, are you forgetting the Christ of the Christmas, जैसे मैंने आपको बोला। भाइयों, ये समझने के लिए बहुत मुश्किल है, ये बहुत मुश्किल है कि आदमी तसव्वुर करे इस बात को, अपनी इमेजिनेशन को कोशिश कीजिए स्ट्रेच करने के लिए, और आप हजारों किताबें पढ़ लीजिए, हजारों डिग्रियां ले लीजिए, और आप फिर भी इस बात को समझ नहीं पाएंगे कि आखिर परमेश्वर इंसान क्यों बना, कैसे बना। अरे कुम्हार, अरे कुम्हार क्या मिट्टी का बर्तन बन सकता है? अरे माइंड बॉगलिंग चीज है जी, अरे पागल करने वाली चीज है ये कि कैसे खुदा इंसान बन सका। और उसका नाम रखा गया इमैनुएल, जिसका मतलब है गॉड विद अस, परमेश्वर हमारे संग। यही तो बोला गया था कि उसका नाम है इमैनुएल, गॉड विद अस। दोस्तों, 700 साल पहले भविष्यवाणी करी यशायाह नबी ने, 900 साल पहले दाऊद बादशाह ने इसके बारे में जिक्र किया, और भिन्न भिन्न लोगों ने, माइका प्रॉफिट ने भी इसके बारे में जिक्र किया। इंतजार था लोगों को एक मसीहा का, और आखिर वो दिन आया 2023 साल पहले जब खुदावंद in the fullness of time, हाँ, समय का पूरा होने तक, वो पूरा हुआ समय in the divine time table of God, खुदा के समय में, और परमेश्वर हमारे समय में, in he stepped into our time, और हमारे समय में वो आया। एक लेडी गई, उसने कहा मुझे तो नए जूते चाहिए आज क्रिसमस के लिए। तो गई दुकान में, और वहाँ पे एक क्रिश्चियन आदमी की बड़ी अच्छी जूतों की दुकान थी। उसने कहा अंकल जी हमें एक बहुत अच्छे जूता चाहिए, देखिए पिंक कलर का कोई जूता हो तो दीजिएगा। तो उन्होंने कहा पिंक कलर का जूता, अच्छा, पर अ, अंकल जी ऐसा ऐसा जूता हो बिल्कुल एप्ट हो क्रिसमस के लिए, क्रिसमस का पूरा स्पिरिट हो उसमें, क्रिसमस का पूरा अंदाज हो उसमें, और क्रिसमस के बड़े अच्छे कलर्स हो, और मैं चाहती हूँ कि I want to wear it on Christmas day, और मैं ये स्पेशल जूते, ये देखिए बहुत अच्छा मेरा ड्रेस है, मैं इसके साथ मैचिंग पहनना चाहती हूँ।
तो अंकल समझ गए, उनके चेहरे पे एक मुस्कुराहट सी आई। उसने कहा, ठीक है, मैं आपको बेस्ट क्रिसमस सैंडल्स लेके आता हूँ, जिसमें पूरी मीनिंग ऑफ क्रिसमस आपको समझ आ जाएगी। मीनिंग ऑफ क्रिसमस? हाँ, मैं अभी लेकर आया। तो लेकर गए और बड़े शानदार से बॉक्स में उन्होंने उनको दिया। मैडम, आपका नंबर सेवन है ना, ये लीजिए, ये आपके लिए बहुत स्पेशल, एक स्पेशल क्रिसमस के सैंडल्स हैं। आ, आ, अंकल कैसे मजाक कर रहे हैं आप? What are you saying uncle ji, what कैसी बात कर रहे हैं? हमें जूते पहनने के लिए चाहिए। हाँ, ये पहनने के लिए, ट्राई कीजिए ना आप। इतने छोटे बॉक्स में मेरा पैर इतना बड़ा कैसे हो सकता है ये? अरे ट्राई तो कीजिए ना आप, खोल के तो देखिए ना। आपको क्रिसमस का बेस्ट जूता चाहिए, ये लीजिए। ऐसा ऐसा खोला उसने। आ, उहू, अंकल जी कैसे मजाक कर रहे हैं आप? ये देखिए, आप इतने छोटे छोटे जूते दे रहे हैं मुझे। ये देखिए, अंकल जी ने निकाला, देखा, ये देखिए कैसे लगे आपको, बड़े प्यारे जूते हैं ना, सच नाइस ब्यूटीफुल, कितने अच्छे अच्छे हैं, इसको ट्राई कीजिए आप। अंकल कैसी आप बेवकूफ़ी वाली बातें कर रहे हैं अंकल जी, मैं इतनी मोटी लेडी और इतना बड़ा मेरा पैर सात नंबर का, ये तो मेरी छोटी फिंगर भी नहीं जाएगी इसमें, कैसी बात कर रहे हैं आप? ये तो मेरे छोटे बच्चे के पैरों में भी नहीं आएगा, ये कैसी बात कर दी आपने? हमारे बिल्ली है हमारे घर में, उसका पैर नहीं आएगा इसमें, ये तो ऐसे आपने इतनी छोटी चीज दे दी। फिर उस अंकल ने कहा, बेटी मैं आपको बताना चाहता हूं, क्रिसमस का असली मीनिंग शायद आपने समझा नहीं है। आ, क्या बात कर रहे हैं अंकल जी, कैसी बात कर रहे हैं आप, क्या बात कर, क्या कहना चाहते हैं आप? उसने कहा, आप नए कपड़े ढूंढ रहे हैं, मैचिंग ड्रेसेस ढूंढ रहे हैं, आपके हाथ में कितना सारा केक है और आप नए नए पेस्ट्रीज केक्स खरीद रहे हैं, आप नए नए तोहफे खरीद रहे हैं, अपने लिए जूते खरीदना चाहते हैं, आप अलग अलग आपके माइंड में है। पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये क्रिसमस नहीं है, ये क्रिसमस ट्री, ये स्टार्स और ये सजावट, इससे बढ़कर भी कुछ चीज़ें हैं बेटी। उस दुकानदार ने कहा, मेरा नाम मिस्टर मैथ्यू है। उन्होंने कहा, मैं लोगों को देखता हूँ वो थोड़े गुमराह हो गए हैं क्रिसमस के टाइम, पार्टीज कर रहे हैं, शराबें पी रहे हैं, मतवाले हो रहे हैं, पर वो भूल गए क्रिसमस का असली मतलब क्या है। ये है मतलब, मतलब ये मैं समझी नहीं। जैसे असंभव है आपका पैर इसके अंदर घुसने में, वैसे ही एक असंभव हैरान करने वाली, हैरान और पेरेश-, परेशान करने वाली बात है कि परमेश्वर इंसान बने। जैसे आपका पैर इसमें फिट आ ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल है, वैसे द इम्पॉसिबल बिकेम पॉसिबल। जो असंभव था वो संभव बन गया। और वो खुदा जिसके स्वर्गों के स्वर्ग भी उसको समा नहीं सकते, even the heavens of heaven can not contain him, the almighty God, सर्वशक्तिमान खुदावंद, सर्वज्ञानी परमेश्वर, जिसने सब कुछ एक शब्द में रचा, पूरे भूमंडल का मालिक, महिमा का राजा, the king of kings and the lord of lords, खुदावंदों का खुदावंद, शहंशाहों का शहंशाह, वो खुदा मुजस्सम हुआ, देहधारी हुआ, हमारे बीच में डेरा किया और उसका नाम यीशु रखा गया। क्यों, क्यों रखा गया यीशु? ताकि वो अपने लोगों को उनके पापों से बचाए। हाँ, वो आया, हम लोग, अ, जीने के लिए आते हैं, पैदा होते हैं मेरे अजीजों, पर वो आया मरने के लिए आया, मरने के लिए। आप बोलोगे मरने के लिए? हाँ दोस्तों, पाप की मजदूरी मृत्यु है। रोमियो 3:23 में लिखा, आप तो जानते हैं। अरे मुझे थोड़ा बताने की जरूरत है आपको, आप तो जानते हैं इस बात को, क्योंकि हमारा हृदय और आपका हृदय कितना ढोंगी और दुष्ट है। ये बुरे विचार, ये गंदी चीजें जो आप देखते हैं, गंदी बातें सुन के जो मजाक आपको खुशी होती है, ये जो आपका हृदय जो ढोंगी दुष्ट है, सब तरह की बुराइयाँ, ईर्ष्या, घमंड, जलन, गुस्सा, व्यभिचार, कत्ल, भ्रष्टाचार, सब तरह की बुराइयाँ और सब प्रकार के झूठ इस कमबख्त हृदय से निकल के आ रहे हैं दोस्तों। बाइबल बताती है हर एक ने पाप किया है, पर मैं तो हैरान होता हूँ, हम जैसे मिट्टी के पुतले, और वो भी पापी लोगों के लिए जिसका कोई वजूद नहीं, कुछ नहीं, हमने अपना पीठ दिखाया खुदा को, हम उससे प्यार नहीं करते, हम, हम खुदा के किसी नियम को नहीं मानते, सारे नियमों को तोड़ा हुआ हमने, हम, हमें कुछ अच्छा ही नहीं, हम इतने बदकार लोग, पापी लोग, कमजोर लोग, गिरे हुए लोग, ऐसे लोगों के लिए वो अति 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 पवित्र खुदावंद देहधारी हुआ। क्यों दोस्तों, क्यों? सिर्फ एक ही वजह है दोस्तों, और वो वजह है, और वो वजह है कि वो आपसे और मुझसे बे इंतहा मोहब्बत करता है। यूहन्ना 3:16 जो खुदा के कलाम में लिखा है वो ये है, एक ही वजह दी है बाइबल ने कि क्यों परमेश्वर इंसान बन के आए। वो ये है, खुदा ने जहाँ से आपसे और मुझसे इस कदर मोहब्बत करी, इतना अधिक प्रेम किया, इतना अधिक प्रेम किया, सीमा नहीं है दोस्तों, सीमा नहीं है उसकी मोहब्बत का। वो एक अनंत काल का प्रेम है जिसको आप समझ नहीं पाते, उसकी गहराई, ऊंचाई, चौड़ाई, लंबाई आप नहीं समझ पाते, कोशिश मत कीजिए। वो बहुत प्रेमी परमेश्वर है, वो प्रेम का सागर है, दया का सागर है वो। वो खुदा, वो जो, वो जो स्वर्गों में विराजमान है, वो खुदावंद हम पापियों को बचाने के लिए इस दुनिया में आया, मरने के लिए आया। पाप की मजदूरी जो हमें मिलनी थी, मृत्यु जिसको नर्क कहते हैं, हमेशा की जुदाई, वो चखने के लिए आया। क्योंकि हर एक ने पाप किया है दोस्तों। अगर कोई पापी नहीं होता तो परमेश्वर कभी आते ही नहीं, बता रहा हूं। क्योंकि आदम ने वो गलती करी, गुनाह किया, उसकी बीबी ने वो करा, हव्वा ने, पाप आया, पाप के सबब से जुदाई आई, मृत्यु आई, पूरे मानव जाति पे लागू हो गई। हम पाप इसलिए करते हैं क्योंकि हम पापी हैं। पाप करने से आप पापी नहीं बनते। हम पाप करते हैं क्योंकि हम पापी हैं दोस्तों। हमारी खसलत, हमारा नेचर ऐसा है दोस्तों। सच कह रहे हैं हम, ये खुदा का कलाम कहता है, मैं नहीं कह रहा। आप जानते हैं और खुदावंद जानते हैं कि हमने कितने गुनाह किए हैं दोस्तों, कितने गुनाह किए। फिर भी वो परमेश्वर इतना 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 महान और बड़ा परमेश्वर हम पापियों के लिए इतना छोटा हो गया। हे परमेश्वर, क्यों? वाई गॉड वाई? और एक ही आंसर मिलता है, बिकॉज आई लव यू, कि मैं तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूं, मैं बहुत प्यार करता हूं, बहुत प्यार करता हूं तुमसे। और दोस्तों, जब आप इस दुनिया में, इस आ, नाच गाने में, इस चकाचौंध, ये जो क्रिसमस सीजन में, आप उस मसीहा को मत भूलिएगा प्लीज, जो आपके लिए और मेरे लिए और पूरे जगत के लिए देहधारी हुआ, इंसान बना, हमारे जूतों में आ गया वो, गोया कि हमारे जूतों में आ गया। और जो सजा मुझे मिलनी थी मेरे गुनाहों की और आपके गुनाहों की, हर नियम जो हमने तोड़ा था, परमेश्वर की सजा जो हम पर आनी थी, खुदा का गजब जो हम पर आना था, उसने बड़ी खुशी से अपने ऊपर ले लिया। क्यों ले लिया? क्योंकि उसने आपसे प्रेम किया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास लाए वो नाश ना हो, परंतु अनंत जीवन पाए। That you may receive eternal life and not perish. He sent his son. उसने अपने बेटे को बख्श दिया, दे दिया। देने का मतलब सलीब पर खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे गुनाहों के लिए अपनी जान दी दोस्तों। He died on the cross for your sin and my sin. उसने अपना बेशकीमत लहू बहा दिया, कुर्बान हो गया वो। किसी नेक इंसान के लिए तो कोई जान दे दे, पर पापियों के लिए कौन जान देगा दोस्तों? कोई नहीं, कोई नहीं देगा। जब हम पापी ही थे, उसने अपने प्रेम को इस तरह दर्शाया कि सलीब पर वो मारा गया। God demonstrated his love toward us that while we were yet sinners, Christ died for us. यह है मोहब्बत, यह है इलाही मोहब्बत, यह एगेपे प्यार है उसका, सैक्रिफिशियल लव। दोस्तों, बहुत बड़ी कीमत चुकाई उसने अपने लहू बहाकर। और, और क्यों, क्यों दोस्तों? और तीसरे दिन हमारा खुदावंद यीशु मसीह जिंदा हुआ। वो कोई मरा हुआ नहीं है, कोई मरा हुआ नहीं है, वो, वो जिंदा है, वो कब्र में नहीं है, कब्र उसको रोक ना पाई और वो जिंदा हुआ और जिंदा ही स्वर्ग में गया और दोबारा आने वाला है। He is the living Lord and Saviour of the world. पूरी दुनिया का एक ही नजात दहिंदा है, एक ही मुक्तिदाता है, एक ही सेवियर है, और वो हमारा प्रभु यीशु मसीह है। उसके अलावा और कोई नहीं है। उसने कहा मार्ग, सच्चाई और जीवन मैं ही हूँ, मेरे बिना कोई पिता परमेश्वर के पास नहीं पहुँच सकता। मैं ही एक रास्ता हूँ, मैं ही हक हूँ, मैं ही जिंदगी हूँ। दोस्तों, अगर यह सच है, अगर यह सच है तो आप उसके पास नहीं आना चाहोगे। इस क्रिसमस के मुबारक दिन क्या दोगे आप उसको? वो आए थे बुद्धिमान लोग पूरब से, सोना मुर लोबान लेके आए और उसके कदमों में डाल दिया। चरवाहे आए, उसको दंडवत किया, उसको वर्शिप किया। दोस्तों, आप क्या दोगे? आप क्या दे सकते हैं? आप सिर्फ ये दे सकते हैं। ये क्या है देखना चाहते हैं आप? मैं खोलता हूं। ये आप सिर्फ अपना हृदय दे सकते हैं और कुछ भी नहीं। दोस्तों, आज वो बुलाता है, देखो मैं तेरे दिल के द्वार पे बड़ा खटखटाता हूं, उस टाइम तो कोई जगह मिली नहीं, एक सराय के मालिक ने उनको गौशाला दे दी। दोस्तों, आज वो मसीहा, वो खुदा, वो नजात दहिंदा, वो सेवियर ऑफ द वर्ल्ड, वो इमैनुएल, वो प्रभु यीशु मसीह आज आपके दिल के द्वार पे खड़ा खटखटाता है। आप खोलोगे अपना दरवाजा, जगह दोगे अपने दिल में, उसको प्रभु बुलाओगे? हाँ, यही तो दे सकते हैं। क्या दे सकते हो आप? अपना छोटा सा दिल दे सकते हो। और वो खुदा जो स्वर्गों के स्वर्ग नहीं समा सकते, वो आपके दिल में आएगा अपने आत्मा के द्वारा, और उसको अपना राजा बनाओ और आज उसको ग्रहण करो, आज ग्रहण करो, उसको बोलो, हे पिता परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह, मैं आज अपना हृदय आपके सामने लेके आता हूँ प्रभु, मैं अपना जीवन आपके सामने लेके आता हूँ प्रभु जी, मैं अपना जीवन आपको देता हूँ प्रभु। प्रभु जी, मैं माँगता हूँ, अंगीकार करता हूँ कि मैं पापी हूँ, गुनहगार हूँ, मैंने बहुत पाप किए प्रभु, बहुत दूर हूँ आपसे खुदा, बहुत दूर हूँ प्रभु, खुदा मैं बहुत दूर हूँ आपसे प्रभु। प्रभु जी, आज मैं आ रहा हूँ आपके चरणों में। प्रभु जी, मैं मानता हूं कि मैं गुनहगार हूं, विश्वास करता हूं कि मेरे गुनाहों, मेरे पापों के लिए आप सलीब पे मारे गए, आपने परमेश्वर का पूरा क्रोध अपने ऊपर लिया, सजा ली प्रभु, आप कुर्बान हुए, अपना बेशकीमत लहू बहाया प्रभु, और प्रभु आपको दफना दिया और तीसरे दिन आप जिंदा हुए, जिंदा ही स्वर्ग में गए और दोबारा आएँगे। मैं पूरे मन से विश्वास करता हूं और आज अपना हृदय आपके सामने लाता हूं प्रभु, मेरे दिल में आ जाओ, मेरे दिल में आ जाओ प्रभु। मैं आज आपको अपना उद्धार करता, मुक्तिदाता प्रभु करके ग्रहण करता हूं। आप मेरे राजा, आप मेरे प्रभु, आप मेरे उद्धार करता है प्रभु। ये विश्वास की प्रार्थना मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम में माँगता हूं, आमीन। दोस्तों, अगर आज आपने ये प्रार्थना करी है तो आप उसकी संतान बन गए हैं। और बेस्ट गिफ्ट जो आप दे सकते हो जब उसका जन्मदिन है, वो आपका हृदय है, वो आपका दिल है, और वो आपने दिया है आज दोस्तों। दोस्तों, और आप उसकी संतान बन गए, आपके पाप क्षमा हो गए। खुदा अपनी शांति और खुशी से आपको भर देगा, एक उम्मीद देगा, एक आशा देगा कि अगर जिंदगी का सफर भी खत्म हो जाए, हम उसके साथ अनंत काल तक रहेंगे, उस राजा के साथ रहेंगे, उस प्रभु के साथ रहेंगे, उस सच्चे खुदा के साथ रहेंगे। दोस्तों, वो आया आपको और मुझे बचाने के लिए। वो यीशु है, वो हमारा उद्धार करता है, वो हमारा मुक्तिदाता है। दोस्तों, ये क्रिसमस आपके लिए सही मायनों में एक स्पेशल दिन बन जाए। God bless you.